नवस्कार आप सबी कफर से स्वागत है आपके अपनी चैनल All News भाई उदसर में दोस्तो इस चैनल के माध्यम से पलपल की जानकरी हम आपके साथ में सेर करते हैं खासकर हरियनस से संबन्दित कोई भी कैसी भी जानकरी चाहे किसान भाईयों से संबन्दित राजनिती है, पंचेक चुनाब है, टेरपल पी, आईश्मन कार्ड, बीपिल कार्ड, फैमली आईडी, सकूल कॉलिज से जुड़ी हुई जानकरी, भरतियां, एकजम से जुड़ी हुई जानकरी सबसे पहले आपके साथ में सेर करते हैं, खासकर हरियाना की सबी न्यूज भई, जो नए साथी हैं हम आपके लिए इतनी महनत कर रहे हैं तो आपका भी फरज बनता है, पिलीज इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शे चुनाब से संब्दित, तीन तीन बड़ी जन करी है, और साथ के साथ हम आपको ये भी बताएंगे, पंच्याज चुनाब की जो संभावित्तिती है, वो कब हो सकती है, तो वीडियो के साथ आप सभी बने रहें, दोस्तों पहले आप ये देखें, जो ये पंच्याज चुन कि योजे भारी पढ़ रहे है, पंच्याज चुनाबों की लेट लथीफिवई, यानि कि ये बहुत भारी पढ़ रहे है, पेचड़ा वर के ड्रा संपन नहीं होने से अनेक संभावित उमिद्वार परेशान है, जो उमिद्वार एलेक्शन लड़ना चाहते हैं, और अवी तक ये ड्राकी पिरकरिया पूर नहीं हूई है, कम्प्लीट नहीं हूई है, जिसकी वजह से जो अम्मीदवार है, जिस चाहिए वो पंच है, सरपंच है, जिला परिस्त है, ब्लॉक्षमीती का है बई, ये बहुत ही ज़्यादा परेशान है बई, चुनाव जीतने की लाल साल से ग्राम इनों को भी संपर्क बनाए हूए संबाबित उम्मीद्वार यह उम्मीद्वार डेड़ साल से गामों में यानिकि जो सदिश्य होते हैं जो गाम की जो जन्सेंग के होते हैं उनके बीच में संपर्क साधे हूए है और अब तक बहुत ही जाता संख्या में इतने उम्मिदवार है जिन्होंने लाखों रुपे खर्च कर दियें और चुनाब की रेट फिक्स नहीं हुए यानि कि हम कह सकतें कि वो बरवाद हो गए एक प्रकार से और चुनाब अभी तक हुआ नहीं है और यहां पर जितने भी उम्मिदवार है वो परिशान हो गए भई क्योंकि अभी तो कोई संबावित तिथी भी नजर नहीं आ रही है कभी कहते हैं 30 सतंबर से पहले चुनाब हो जाएगा देवंदर बवली पंचैच मंत्री किलियर कहते हैं 30 तारिक से पहले होगा फिर जनकरी निकल कर सामने आते हैं कि दसायरा के बाद चुनाब होगा दिपा कितने बरबाद होगे हैं इस इलेक्शन के चक्कर में डेड़ साल से पैसा खर्च करने हैं लेकिन अभी तक कोई तारीक डिकलेर नहीं हुई है बई अब यहाँ पर वार्ड वंदी नहीं हुई है आरक्शन के पिरकरिया चली हुई है पता नहीं कब तक संपन होगी लेकिन यहाँ पर अभी कोई आने कि हम कह सकते हैं कि जो एक प्रकास कहीं भी नजर नहीं आरा वहीं लेकिन समय ही बताएगा लेकिन मैंने आपको पहले भी जानकारी दी है और मैं फिर से कह रहा हूँ यानि कि 22 तारिक तक जो पिरकिरिया है वो सरकार के तरफ से चाहिए वो ड्रा है या फिर आरक्षन का मुद्दा वो किलियर हो करें यानि कि चुनाव आउक्त के पास नहीं जाएगा तो भाई 30 तारिक तक वी साइद आपके चुनाव नहीं हो 30 नमबर तक फिर तो संपन हो जाएगा अगर ये 22 सेतंबर तक ये पिरकिरिया पूरी कर ली जाएगी वरना चुनाव और भी डिले हो सकते हैं और 2024 में भी जा सकते हैं लेकिन अगर ये पिरकिरिया पूरी हो जाएगी जो नए साथ ने हैं चैनल को सबस्क्राइब कर देना और वीडियो को जदा से जदा सेर कर देना पल-पल की जानकारी हम आपके साथ में सेर करने है भई एक मात्र चैनल है जो सबसे पहले सही समय पर सही जानकारी आपके लिए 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 कराता है और दोस्तो बस इतना ही कह सकता हूँ इस वीडियो के माध्यम से और आप सभी ने इस वीडियो को इहां तक देखा आप सभी का बहुत ओधन्यवाद